तो गाइज अभी वेरावल स्टेशन के बाहर खड़ा हूं मैं और अभी लगबग नौ बज रहे हैं और हम द्वारका के लिए यहां पर ट्रेण कर रहे हैं क्योंकि यहां मैं आये तह सॉमनाथ अभ्याहां से में जा रहा हूं द्वार का तो द्वारका ओक अभी यहां से ट् अब हमारी ट्रेन दो चलने को तयार है, अल्मोस्ट पूरे 11 बच चुके हैं अब ही गाइज आठ शेल जर बजे हैं, और दोवार काम लोग उतर गए हैं अब चलते हैं चलीजर यहां से, अभी आज दोल्गोते अहां लोग को मत झाये हैं अभी सो हैं हग्वारा की अधान को यह ने साल गहां एक बहार हैं से होनती अधाना की श्रू सांगोते निसम्हां ऑद कल हैं अच्छा मौसम है यहांपर, थोड़ा बादल टाइप का अभी गाइज गुताया रहा है कर्माहा पर गोंती में स्नारम भी किया था काफी खाल, अधर अधर कम समंदर वाले बाकि अभी ही मैं जा रहा हूं कर्शन करने मेंन काथेश के तो अब हम निकले हैं साधे पांच हो गया है अब हम लोग निकले हैं चलिए, मैं वहाँ पर चलता हूं फिर आपको दिखाता हूं बाहर से अभी दर्शन करके मैं निकलाया है और राका घ्रीश क्वाई हूं इस तरीके से यहां पर मंदर अभी हम लोग आपी के दर्शन करके सब आ गये हैं कल हम जाएंगे यहां पर बात में ही मतलब नागिश्वा जूतिल लेंग है और एक और मैंस का प्रसन नाम भूल रहा हूं मैं लिखके डाल दूँए यहां जाएंगे जाएंगे तो कल पूरा दिन लग जाएगा उस चूर में भी लग भग अभी तो आटो वाले यही बता रहे हैं बागी देश्टेखल कितना ताइम लगता है है तो है आई है झाए हम लोग रुकमणी मंदिर आया हम लोग रुकमणी माता का मंदिर है गाई आज है ।्टॉर का में आज हमारा दूसरा दिन और अभी पीछे आप मेरे रुकमणी मंदिर देख सकते हैं। ऑप सामने धूप आरे काफी और यहां पर दोशन हो गया away तो वहाँ पर हम बोट से जाते हैं, तो वहाँ आभी जाना है अभी गाइस इधर ओक्था पोट के पास आगए हम लोग यहां से हमें बोट लेके जाना है, पैरीज के थूरू आगे जाना है तो चलते हैं, अब भी मैं आपको दिखाता हूँ, यह हमने लिया है थोड़े फ्रूट्स यहां पर काटिंग करके मिल रहे हैं, मिसाल असरा लाल के यहां पर मैं दिखाता हूँ, इधर भी एक कोई मस्त ब्रीज बन रहा है कुछ इस तरीके के टिकट है, यह लगबख 20 रुपे एक परसंट का मिलता है कुछ इस तरीके से यहां पर फैरीज चल रही है और यहां पर यह ब्रीज बन रहा है अभी यह ब्रीज का इनागरेशन होना भागी है अभी चालू निवाए है तो चलिए चलते हैं अब यहां से भैट तवार का इस तरीकी की बोर्ट में हम ले जाया जाएगा यहां पर हनुमान जी का मंदिर है गाइस जो वहां फोर्ट से लेके अंदर में पांच किलोमेटर लगबग बढ़ता है आटो वाले लेके आते हैं आप चाहे तो 20 रुफे पर पर सनल लगता है और चाहे आप पूप करके आ सकते हैं 50 रुपे बारगेन करना पड़ेगा यहां पर आपको द्वार का में गाइस गाइस यह मुख्य द्वार कादीश का मंदिर है यहां पर वो मंदिर है जहां पर सुदामा और कृष्ण जी का मेल हुआ था जब आये थे उनसे मिलने द्वार का अभी बापिस हम लोग पोर्ट पे आचके हैं यहां काफी बिट है और नाव में जाने के लिए फैरी जो यह चलती है पोड़ी छोटी फैरी इस भी है यहां पर अधर आपके सिते हैं काफी तगड़ा आरा रहा है शारा है कि अ कि अ कि अ कि इस तरीके ते गोपी तलाप के एंट्रेंस और राइवर्स कि अ कि इस तरीके देखो की तलाप यहां पर यहां पर आपर रहा जोति लिंगों में एक जोतिर लिंग है और यह यहां पर कुछ इस तरीके का भव्य मंदिर है जोतिर लिंग कि यहां पर हर तरफ दिखा हुआ है कि विडियो रिकॉर्डिंग या फोटोग्राफिय ना करें पर लोग खीच रहे हैं और कोई मना नहीं कर रहा है तो मैंने भी का एक छोटा सा क्लीप बना लेता हम व्लॉक का आया और अल्डो में यह सब रिक ठीक नहीं लगता है लेकिन मैं व्लॉक के लिए छोटी सी के लिए बना ली कुछ इस तरीके से यहां पर है और वहां श्रिवलिंग के आपको 200 रुपे में अगर आप दिखे दर्शन पास से जाके पूंचा करके अभी शेक करके उनका करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं अभी गाइस हम लोग गूंगाम गया चुके हैं और आपिस इधर ही आगए अभी गाइस अभी गाइस शाम को लोग मिलें गूंबने हाट पे जा रहे हैं हम और समंदर किनारे बैठेंगे संसेट तो हमने मिस्कर दिया अगर मैं आप तो बिखाऊ हो तो सेट हो गया वाई अगर थीक है वाईस अभी हम यहां पर काकापी देर से नदी के किनारे तटपए यहां पर समंदर और मैंने मेलेफिं इस साइट समंदर है और यह बैटक में आरे यहां बाठ काफ़ी देट है रही है और यहां बैठ के काफ़ी सुकुन है तो मैं आए कहा कुछ देर यही बैठो आरांब चैन से आपको द्वारका धीज को मंदिर उधर रही है और पूरा घाट है काफी बढ़िया तो बहुत ही अच्छा यहां पर अनुभूती है काफी शान्ती है आप अराम से बैठिये और इंजॉय कीजिए तो आज हमारी लास्ट रात है यहां द्वारका में कल सुबह हमें निकलना है 11.44 के हमारी ट्रेन है और अभी देखते हैं कल हमारा वडोद्रा से फिर यहां से वडोद्रा वडोद्रा से दिल्ली का है और वडोद्रा से दिल्ली वाला हमारा टिकट अभी कनफर्म भी नहीं है वेटिंग है यही सुद्यामा पुले गाइस अभी तो बन दे है अभी तो आज है अठारा तारिक, आज हमारा रेटन है, अभी बजने हैं लगभग नौ बजने वाले हैं और अब मैं निकला हूँ, तो हमने का चलिए, कर लेते हैं, यहां का यह जो भी लोकल अच्छी जगाएं हैं, देखना जरूरी है, तो अभी यहां पर आएं, उधर ही साइड इस समंदर के बीच में बना हुआ है, और यह श्री बरकेश्वर महादेव, बरकेश्वर महादेव, अगर मैं गलत नहीं हूँ, तो इसी को सीवीड बूलते हैं शायद, तो यहां पर काफी सारा सीवीड बहके आ चुका है, काफी अच्छी जगाएं हैं, मस्ट विजिट है यहां पर तो मतलब ऐसा है कि इतनी शान्त जगाएं, यहां कि आप बैठ सकते हैं, काफी मज़ा आएगा आपको, अभी सारा सुबा की बज़र से थोड़ा से ज़्यादा लोग ओग नहीं हैं बिलकुल भी, तो और ज़्यादा शान्ती है, और पीछे समंदर लहरे मारता भाड़केश्वर महादेव का ठेंपल गीता मंदिर है, यह पर सब मंदिर समंदर किनारे बढ़िया इतना इतनी सारी जगह में बने हुए है यहाँ सिद्धनाद मंदिर है गाईज यहाँ सिद्धनाद मंदिर है गाईज यहाँ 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 द्वार का रेल्वे स्टेशन आ चुके हम लोग यहाँ पर हमारा तिरंगा लहराते हुए और कुछ इस तरीके का द्वार का रेल्वे स्टेशन तो अभी आ गया हूं मैं और अब यहाँ हमारा द्वार का सफर खतम होता है और अब हम लोग निकलेंगे हमारी चिकेट जो थी कंफर्म हो गई है वो वो अलग बात है थोड़ा इदर दर हो गया एक दो सीटे थोड़ा अलग कोच में भी दे दी हैं पर ठीक है कंफर्म हो गया अट लीस्ट बहुत ही लास्ट मोमेंट यह प्लान बना था इस वज़े से कंफर्म टिकेट नहीं था पर कंफर्म हो गया वो अच्छी बात है अब कल हम दिल्ली पहुंच जाएंगे निजामुदिन रेलवे स्टेशन तो आज हमारा फाइनली सफर यहां काफी अच्छे से हुआ और बहुत ही मज़ा आया इस प्रिप पर काफी शांत जगा है द्वारका तो आओ तो मतलब एक कि इस तीन-चार दिन मेरे हिसाब से यहां आओ और काफी चैन से आप लोग रहिए है वहां पर गाइस दौर काधीज का धाम रेल्वेट प्रेशन से दिखता वागए और वलोद्रा स्टेशन पहुंच चुका हूँ यह मेरे पिछे आप देच रहे हैं बड़ोद्रा स्टेशन वहां पर चांद भी है ठीक बड़ोद्रा स्टेशन के सामने तो अभी हम लोग बड़ोद्रा पहुंच गये हैं साड़े दस बज रहे हैं और हमारी जो ट्रेन है वह यहां लगबग धाई घंटे अभी तो लेट दिखा रहा है मैं तीन मान के चल र बड़ोद्रा स्टेशन गूम रहे हैं सही वहां पीवी आ रहा है मैं सोच रहे हैं मूवी देखा है खटेशवर खटेशवर उदर रजवारी में अब आई है साड़े तीन बच के चालिस मिनट हो रहे हैं और अब अब हमारे ठीन आई है तो अब लोग निकलेंगे काफी लेट है लगवाफ तीन गटी से उपर लेट है तो देखते हैं क्या होगा है अब कितने बचे पहुचाएगी पठीक एट्रीस आगई आगई आप सो ही जाएंगे बस सीधा गाईज यह महावीर पिस्टेशन है कोई अभी शायद राजस्थान में ही पढ़ रहा है मह अब इन आए और एक बच चुके हैं पता नहीं कितना लेट करेगी है बहुत लेट है अब बचे हैं रात के 8 बचके अगटिस मिनट पर नगबच नौ गटे लेट आएगा इस पढ़ी आप यादी आगए तो इसे के साथ आप लोग ये विडियो लाइक करें और शेयर करें है अब है आए बहुत है अब है खिजा आया है तो आप जहें जाएगा जाएगा तो आपके विडियों